हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखें बिना स्किप किए। WWE SmackDown पांच बड़ी बातें जो इस हफ्ते स्मैकडाउन के जरिए इशारों इशारों में बताई गई। जी हाँ दोस्तों, WWE SmackDown में इस हफ्ते की शुरुआत सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस के सेगमेंट से हुई, जहां द ब्लडलाइन मेंबर्स ने उन्हें कंफर्ट किया। इस बीच एक दिग्गज सुपरस्टार ने लंबे समय बाद वापसी कर फैंस का दिल जीता है। शो में जेवियर वुड्स, डेमियन प्रीस्ट और शिंसुके नाकामुरा भी धमाकेदार अंदाज में अपना मैच जीता। वहीं मेन इवेंट द ब्लडलाइन के इंटरफेरेंस के बाद हुए सेगमेंट ने भी फैंस का खूब मनोरंजन किया। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आइए डालते हैं नजर उन पांच बड़ी बातों पर जो WWE ने इस हफ्ते स्मैकडाउन के जरिए इशारों इशारों में बताई हैं। WWE SmackDown में आखिरकार वापसी के बाद मिलेगा बड़े सुपरस्टार को पुश। जी हाँ दोस्तों, शिंसुके नाकामुरा उन सुपरस्टारों में से एक हैं जो काफ़ी समय से संघर्ष करते दिखाई दे रहे हैं। एक ऐसा भी समय आया जब उन्हें ऑन स्क्रीन टाइम मिलना भी बंद हो गया था। अब स्मैकडाउन में आखिरकार उन्होंने धमाकेदार अंदाज में वापसी की। एक बैक स्टेज सेगमेंट में मैडकैप मॉस ने नाकामुरा का बुरा हाल करने का दावा किया। दोनों सुपरस्टार्स का मैच हुआ जिसमें जापानी रेसलर ने आसान जीत दर्ज की, मगर इस बीच कैरियन क्रॉस और स्कारलेट का वीडियो पैकेज दिखाया गया जिसमें क्रॉस के हाथों में नाकामुरा का कार्ड था। इससे संकेत मिले हैं कि क्रॉस और नाकामुरा की जबरदस्त फ्यूड शुरू होने वाली है और आखिरकार नाकामुरा को वो पुश मिलेगा जिसके वो हकदार रहे हैं। क्या द ब्लडलाइन को टेक ओवर करने की कोशिश कर सक रहे हैं सोलो सिकोआ? जी हाँ दोस्तों, ये बात किसी से छुपी नहीं है कि जब से सोलो सिकोआ मेन रोस्टर पर आए हैं तभी से उन्हें बहुत गंभीर किरदार में देखा गया है। इस हफ्ते स्मैकडाउन के मेन इवेंट में Solo Sikoa versus Matt Riddle match को बुक किया गया और आपको याद दिला दें कि शो में Roman Reigns मौजूद नहीं रहे। एक बैक स्टेज सेगमेंट में पॉल हेमन ने बताया कि ट्राइबल चीफ रिडल को सबक सिखाना चाहते हैं क्योंकि उन्होंने अपने परिवार का मजाक उड़ाया है। इस बीच सिकोआ ने हेमन के कंधे पर हाथ रखा और कहा कि वो चीज़ों को संभाल लेंगे। ट्राइबल चीफ एक तरफ द ऊसोज पर अपना विश्वास खोते जा रहे हैं, ऐसी स्थिति में सिकोआ द्वारा चीज़ों को अपने हाथ में लेना दर्शा रहा है कि वो द ब्लडलाइन को टेक ओवर करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या जेवियर वुड्स को बहुत बड़ा पुश मिलने वाला है? जी हाँ दोस्तों, द न्यू डे के लिए WWE में पिछले कुछ महीने उतार चढ़ाव भरे रहे हैं। कुछ समय पहले उन्हें एनएक्सटी में देखा गया जहां वो टैग टीम चैंपियन भी बने, मगर टाइटल हारने के बाद भी उनका एक टैग टीम के रूप में भविष्य उज्जवल दिखाई नहीं दे रहा है। एक टैग टीम के रूप में वो तो नहीं, केवल इस समय वुड्स को स्मैकडाउन में एक सिंगल्स पुश मिलने के संकेत जरूर दिए गए। स्मैकडाउन में वुड्स ने एलए नाइट पर बड़ी जीत दर्ज की। वहीं बैकस्टेज लौटने के बाद मौजूदा आईसीसी चैंपियन गुंथर ने उन्हें कन्फ्रंट किया, यहां तक कि उन्हें अगले हफ्ते के लिए आईसीसी चैंपियनशिप मैच भी मिल गया। आपको बता दें कि बिग ई और कोफी किंगस्टन वर्ल्ड चैंपियन बन चुके हैं और अब वुड्स को गुंथर के साथ स्टोरी लाइन में शामिल किया जाना दर्शा रहा है कि उन्हें भी लॉन्ग टर्म सिंगल्स पुश देने की कोशिश की जा सकती है। क्या भविष्य में Damian Priest versus Bad Bunny match हो सकता है? जी हाँ दोस्तों, रेसलमेनिया उनतालीस में बैड बनी ने रे मिस्टीरियो के खिलाफ मैच में डोमिनिक मिस्टीरियो को बेईमानी करने से रोककर एक धमाकेदार फ्यूड की नींव रखी। इस समय एल डब्ल्यू ओ ने भी द जजमेंट डे के खिलाफ खड़े होने का फैसला लिया है और इस बीच सैंटोस एस्कोबार को जेलिना वेगा को बहुत मजबूत दिखाने की कोशिश की गई है। खासतौर पर डेमियन प्रीस्ट बार बार बैड बनी के साथ दोस्ती का जिक्र करते हुए दिखाई दिए। हालांकि बैकलैश 2023 में एक धमाकेदार टैग टीम मैच की उम्मीद की जा रही है, लेकिन प्रीस्ट का बार बार बनी पर तंज कसना संकेत दे रहा है कि भविष्य में दोनों दोस्तों के बीच एक सिंगल्स मैच की संभावना है। रोमन रेंज का बढ़ता गुस्सा द ब्लडलाइन के लिए अच्छा नहीं। जी हाँ दोस्तों, रोमन रेंज इस हफ्ते स्मैकडाउन में तो नहीं आए, मगर उन्होंने शो में ना आकर भी अपनी मौजूदगी दर्ज करवाई है। ब्लू ब्रांड के एपिसोड के मेन इवेंट में मैट रिडल और सोलो सिकोआ का सिंगल्स मैच होने वाला था, लेकिन मैच शुरू होने से पहले ही पॉल हेमन ने ऐलान किया कि दो हफ्तों बाद the Usos versus Sami Zayn Kevin Owens championship rematch होगा। इस बीच हेमन ने कहा कि सैमी और केविन हर हालत में चैंपियनशिप हारने वाले हैं, क्योंकि रोमन रेंज सब्र खोते जा रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि रोमन के वो शब्द जे और जिमी दो ऊसो के लिए इस्तेमाल किए गए हैं, क्योंकि हेमन उस बात को कहते हुए ऊसोज की तरफ देख रहे थे, इसलिए यह कहना गलत नहीं होगा कि रोमन का गुस्स-, बढ़ता गुस्सा द ब्लडलाइन के भविष्य के लिए अच्छा नहीं है। जी हाँ दोस्तों, डब्ल्यू डब्ल्यू ई और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live T V India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।